तर्णिया स्वामी चिदानन्द जी जी हिंदुस्तान योग इविमर्ष में बहुत स्वागत है आपका धन्यवाद पूरा विश्व आज योगदिवस मना रहा है भारत के लिए बड़े गर्व की बात है क्योंकि खासकर अगर भारत के हम बात करें तो योग हमारे संस्कृती में हमारे संसकार में बड़े पुराने वक्त से रचा बसा रहा है और इस संस्कृती को आगे बढ़ाने में गुरु जी आपका भी बहुत बड़ा योगदान है लेकिन खासकर आच के दिन अगर मैं योग बनाए निरोग या फिर योग करो निरोगी रहो इस बात के बारे में जानना चाहूं तो यह संभव कैसे होगा मंत्र क्या है इसका देखिए पहली बात तो यह कि मैं आपको जी हिंदुस्तान की पूरी इंक्रेडिबल टीम को धन्यवाद देता हूं और योग दिवस के इस अवसर पर शुब कामना देता हूं निश्चित रुपेंड योग से हम निरोग रह सकते हैं यह पक्की बात है मेरा तो मानना है कि डेली करें योग और रहें निरोग स्वस्थ और निरोग रहने के लिए क्या चाहिए नमबर वन पीस्फुल माइंड और बैलेंस माइंड और डिसिप्लेंड माइंड योग से दोनों तीनों चीज़ों को हासिल किया जा सकता है परंतु कब जब हम योग को अपनी जीवन शैली बना लेते हैं प्राते काल उठने से लेकर रात्तरी विश्राम तक जब हम ऐसा जीवन जीने लगते हैं योग में जीवन जीने लगते हैं तो उससे निरोग भी रहते हैं सुखी भी रहते हैं शांत भी रहते हैं और इम्यून सिस्टम भी मजबूत होता है शरीर में स्फूर्ति बनी रहती है, शरीर में उर्जा का स्तर बढ़ता है, और ध्यान करने से तनाव कम होता है, और मन में positivity, सकारत्मक्ता का संचार होता है, योग से तातपरिय दो-चार आसनों को करने से नहीं है, मैंने तो देखा जब मैं जंगल में था, बहुत चोटा था बड़ी-बड़ी कंदराओं में, गुफाओं में, उन महापुर्षों को मैंने देखा है, और उन महापुर्षों को जब मैंने देखा है, तो मैं बता सकता हूं कि उनके जीवन को, कि अब थोड़ी देर योग करने से उनका जीवन नहीं, बलकि वो लोग योग को जीते थे हर पल जीते थे क्योंकि योग तो जीने की विधा अगि श talk is not but you do योग इस वाट यू आर कि आसन बहुत पियारे हैं ध्यान भा प्यारा हैं लेकिन उसके साथ-साथ हमें अपने जीवन को भी ध्यान दियान में बनाना होगा योग में बनाना तो योग जो है नेचरल इम्मिनिटी बूस्टर है जिससे तन निरोग और मन स्वस्थ और मस्त रहता है गीता जी में एक बड़ा प्यारा श्लोग है वे युक्ता हार विहारस्य युक्त चेश्ठस्य करमसू युक्त स्वपनाव बोधस्य योगो भवती दुखहा हम जो भी अहार ग्रहन करते हैं जो भी खाते हैं पीते हैं आहार जो भी जिस तरह का भी और हमारा चलना फिरना जहां जाते हैं कहां जाते हैं और हमारा व्यवार किस से कैसे बोलते हैं किस तरह से वारतालाब करते हैं कैसे हम उनसे व्यवार करते हैं यह सारी बाते जो है जब हम बैल ऐसे I don't care करके नहीं, बल्कि उसमें पूरा दिल लगा कर, मन लगा कर करते हैं, सोच करते हैं, तो हमें जो result मिलते हैं, वो amazing मिलते हैं, तो हमारा आहार, विहार और हमारा विहार, आप देखें न चिडियों को, कहां सुबह सुबह देखें उड़ जाती हैं, शाम को सो जाती है भूक लगती है तो खाती हैं, हर समय नहीं कि कुछ भी खाते रहो, मैंने देखा है मेरे गार्डन में, सवेरे सवेरे ऐसा नहीं कि 5 बजे वो लोग खाने लग जाएं, ऐसा नहीं है, बिलकुल सवेरे सवेरे अपनी प्रार्थना करने के बाद, जह चाहने के बाद, फिर वो नाश्टा करती हैं शाम को 5.45 पूने 6 बजे के बाद मैंने देखा है कि वो पूरी प्रार्थना करके आज गल 6 बज जाते हैं क्योंकि सुरत देर से चिपता है सुरत चिपने के बाद थाली में अन्न पड़ रहते हैं क्यों खाती नहीं है तो हमें भी ऐसे ही अपने आपको ब कानी का रख है अगर रात देर तक सोएंगे तो सवेरे उठेंगे नहीं इसलिए अपनी जो जीवन शैली है ना उसको हम लोग जो हम हर दिन करते हैं उसको हम बैलेंस बनाएं डिसिप्लिन बनाएं तो बात बन जाएगी बात एकदम बन जाएगी और वो जब ऐसा व्यक्ति करता है ना योग उसके लिए सारे दुखों का नाशक हो जाता है सारी बीमारियों को दूर करता और शांति का प्रदाता हो जाता है तो जीवन व्यस्त रहते भी स्वस्थ और को जाता है तन स्वस्थ हो मन मस्त हो मशच्ष धरती पर यहीं तो है वैसे बी सची पूछे तो सिवर यहीं पर है सुबह उठने से लेकर के रात्री तक जैसा आपने बताया कि योग को जीवन में ढालना पड़ेगा आचा ये तो ठीक है बाब इस परश्ट है गुरुजी कि ये हमारी संस्कृति में रचा बसा शुरू सरा है हिस्सा रहा हमारी संस्कृति का योग लेकिन आप जैसे आपने गुफाओं में आपने करते हुए लोगों को देखा है पहले के जबाने में योग तो यह जो पुरानी चीज है जो विरासत में हमें मिली हुई है उससे वर्तबान अपना अमच्छा बना सकते हैं में ध्यान करते हुए पाया गया है हम गौरवशाली विरासत के मालिक है हां योग हमारी गौरवशाली संस्कृति का अभी नंग है और हम उसके मालिक बनाया गया हमको कि आप उसके मालिक हैं आप करिए और यह एक नहीं सब उसके मालिक हैं सब के लिए जो करेगा उसका यो और जो करेगा वही निरोग योग हमारे रिशियों की सद्धियों की की गई पर्म तबस्या और खोज का परिणाम है कितनी शुतावदियों पूरो हमारे रिशियों ने इस दिव्य विद्या की खोज की और फिर यह चिकित्सा पधिती केवल नहीं है यह बलकि जीवन शैली भ समनवे कराता है योग आत्मा और परमात्मा से और शरीर का मन से संयूक कराता है जब आप स्वस्त रहेंगे ना तभी आप जीवन का आनंद ले सकते हैं और कहते हैं कि मस्ती सक्ची तभी आती है जीवन में जब भीतर से मस्त होते हैं और भीतर से तभी आप मस्त रह सकते है आपका शरीर स्वस्त हो, कहते हैं कि जिसकी मस्ती जिन्दा हो, उसकी हस्ती जिन्दा है, जिसकी मस्ती जिन्दा है, उसकी हस्ती जिन्दा है, बाकी तो सब जबर्दस्ती जिन्दा है, सच में, बाकी तो सब जबर्दस्ती जिन्दा है, आदमी ना हस सकता है, ना गा सकता है, क्योंकि उच्यीवी स्वस्ता नहीं है, उसका मन ही नहीं करता, इसलिए हम योग करने से स्वस्त और नेनोर रहे सकते हैं, योग जीवन को उमजा且 आनंद में बना देता है। उच्व में और आंंद में कैसे जीएं उसके रास्ते दिखाता है। जीने के लिए पॉजिटिविटी बहुत जरूरी आप देखते हैं, कितनी भी पैथी हों, लेकिन पॉजिटिविटी ना हो जीवन में, पॉजिटिविटी संजीवनी बूटी है, और योग उसको पॉजिटिविटी को लाने में बहुत बड़ा काम करता है, जीवन में सर्फ स सेट है living room सेट है kitchen drying drying सब कुछ सेट है लेकिन आदमी upset है सोचो तो सही इसलिए योग मन को set करता है ध्यान मन को शांती देता है हमारे मस्तिष्ट के हमारे विचारों को भी बैलेंस करता है अगर वीचार बैलेंस होंगे न संतुलित होंगे तो जीवन में आनंदी आनंदाएगा और हर छण उच्षव होगा फिर क्योंकि सारा खेल तो वीचारों का है न हमारी सोच का ही प्रभाव हमारे जीवन में फढ़ता है हम जीवन में आदा गिलास देखते हैं या आदा भरा हुआ देखते हैं आदा खाली देखते हैं या आदा भरा हुआ देखते हैं और जब भरा हुआ देखते हैं तो मन प्रसन हो जाता है खाली देखते हैं तो मन उदास हो जाता है यह सब हमारी सोच पर निर्फर करता है कि हम कैसी देख रहे हैं इसलिए हमें निश्चित रूप से मारे वर्तमान को अगर मजबूत करना है तो अपने थौट management कुलाएं thought management is amazing जैसे thought management आता है जीवन में आप पक्का मानिये पूरी द्रिष्टी ही बदल जाती है समझे ना पूरा देखने का तरीका सोचने का तरीका सब बदल जाता है यह हमें सोचना है तो हम thought management पे ध्यान दें thought management बढ़िया होगा तो आप बड़ी गुड़ बाते हैं आप स्वामी जी बता रहे हैं और आपका एक एक शब्द मुझे लगता है खासकर जो आज की पीड़ी है उसके लिए सुनना बड़ा ज़रूरी है अच्छे इसके साथ अगर मैं कहूं कि योग साधना और अध्यात्म ये जो तीनों चीज है ये ए आपका जीवन सुदर्गया वो नहीं कर पाते हैं तो ये जो तीनों चीजे हैं इन्हें एक कड़ी में कैसे पिरोया जाए देखो हम लोग गोल ग्लोबलाइजेशन के दौर में जी रहे हैं ठीक है ना आज की जो युवा पीड़ी है ना इंटरनेट सोशल मीडिया और करती है लेकिन इंटरनेट के साथ साथ अगर उसको इनरनेट पर भी जीना आ जाए इंटरनेट और इनरनेट का संगम हो जाए इनरनेट है हमारा भीतर हमारा जीपिएस इंटरनेट ओन करते हैं तो दुनिया से बात करते हैं अगर हम अपने जीपिएस को ओन करते हैं इनरने है हम Facebook पे जाते हैं लेकिन मैं तो कहना चाहूंगा जाओ Facebook पे लोग 8-8 गंटे 10-10 गंटे आज कल अगर आप अपने रोज की वीकली रिपोर्ट देखो तो पता लग जाएगा कितने घंटे आप इंटरनेट पे वितीद करते हैं नहीं सोचल मीडिया में वितीद करते हैं तो Facebook पे जाएं कोई दिक्कत नहीं है लेकिन Facebook के साथ साथ face your book also we must face our book मेरे मेरी जीवन की किताब में क्या लिख रहा हूं मैं और क्या लिखा है और क्या लिख दिया वह बहुत जरूरी है तो ऐसे में जब हम सोचल मीडिया में हैं तो उस competition के दौर को देखते हैं फेस करते हैं और जो दिख रहा है फिर उसे पा लेने की इच्छा होती है जब पा लेने की इच्छा हो तो आदमियों उन्हीं इच्छाओं और अप्यक्षाओं के पीछे दोड़ता है फिर मानसिक तनाव होता है तो उसका शरीर पे असर पड़ प्राणयाम में हम अगवर रोज करने लेगेंगे सविरे उठके यह जीवन के आदमी human resource की बात करता है human resource को डिवलब करता है लेकिन यह life resource development है इन तीनों से हम life के रिसोर्से से ध्यान और प्रानयाम और योग के माध्यन से हम अपने usage आर को नहीं बलकि हम अपने लाइफ रिसोर्से को सीख जाएंगे कि कैसे इसको मैनेज करना है और इसके साथ साथ हम लोग अंतुरिक शांती जो इनर पीस है यह बहुत जरूरी है विक्ति सोचता है कि ये पालिया, ये पालिया, वो पालिया, लेकिन सब पालिया और पीस खो दी, घाटे का सवधा होगा, आदमी कई बार six figures, आज कल तो बच्चे स्कूलों से निकलते हैं, कॉलेज से निकलते हैं, बड़ी-बड़ी युनियोस्ट्री से निकलते हैं, डिग् करते हैं, और तो हम केवल अपने साथ नहीं जुड़ रहे हैं, जो ब्रमांड में, कॉसमास में, जो उर्जा है, हम उसके साथ भी जुड़ जाते हैं, और वो जब उर्जा मिलती है हमको, देके सोलर उर्जा की लोग बात करते हैं, ऐसे spiritual उर्जा भी है, हमारा से लेकर सोल तक, everything become charged with that power, with that divine energy, तो हम उस दिव्य प्रवा से जब जुड़ जाएंगे, तो आपकी शक्ती बिल्कुल different हो जाएगी, फिर आप कोई चिंता नहीं करेंगे कि आज के दौर में, आज की पीड़ी, कोई पीड़ी हो, जब हम इसको अध्यापिक प्रैक्रिस का हिस्सा बना ल तो अध्याप्म का इन वह स्वेम को तलाषने का है, खुद को तराषने का है, जाग कर दिन रात जीवन मूरती कुछ ऐसी बनाएं, खुद उसे देखें समझ लें, जूम जाएं चूम जाएं, अपनी जीवन की मूरती को घड़ना है, जीवन को घड़ें, उसको घड़ें और खुद को पढ़े, self-study करें, क्योंकि end of the day, you matter, your happiness matters. मिज़े याद बच्पन में, एक स्वामी जी चे एक question किया था किसी ने, कि बोलो जीवन कैसा है, what is life, how is life, what is life? का तो बोलो जीवन कैसा है, जैसा बना लो वैसा है, चाहे इसको नर्ग बना लो, चाहे इसको स्वर्ग बना लो, बोलो जीवन कैसा है, जैसा बना लो वैसा है, बस ये अपने हाथ में है, इसे ध्यान हो, साधना हो, योग हो, ये सब हमेरे जीवन में balance लाते हैं, और साधना के बलपई देखिए न, आपने नरेंद्र, जो स्वामी विवेकरंद बने, और अपने नरेंद्र, जो नरेंद्र मोधी बने, आपने देखा है उनको, एक छोटे से नरेंद्र को नरेंद्र मोधी बनते देखा है, एक चायवाले को इतनी बड़ी चाहा, से निपटते देखा है, और सबको इन सारी समस्यों से निपटते देखा है, राजकुमार सिधार्थ को भगवान बुद्ध बंते देखा है हमने, इसलिए खुद से पूछें, what we want, what I want, end of the day, I want to become better or bitter, I want to be in peace or in pieces, what I want exactly, ये बहुत जरूरी है। बिल्कुल, लेकिन मुझे लगता है वही हो नहीं पा रहा है गुरूजी, क्योंकि Google पर हमें सब कुछ मिल जाता है, Facebook पर हम दूसरों से बात कर लेते हैं, लेकिन खुद को नहीं डून पाते हैं, जैसा अभी आपने भी कहा, अच्छा मैं इसके पहले भी आपको सुन चुकी ह करी की बात की, बहुतिक्ता की बात की, क्या मैं मानू कि यही आधुनिक्ता, यही बहुतिक्ता, और Facebook, Social Media, क्या यही वज़ा है, अध्यात्म से हमें दूर ले जा रही है, और हम डिप्रेशन का, अवसाथ का, हर रोज शिकार बन रहे हैं, युवा भी आपने देखा, कितनी नीन से बैलन्स, आध्यात्म को नुकसान नहीं पहुचा सकती, और आध्यात्म को नुकसान जरूर पहुचा रही है, क्योंकि अध्यात्म तो सनातन है, आप उसे स्विकार हो, तभी उरएगा, सूरज तो निकलेगा, निकलेगा, आप एकसेप्ट करो के ना करो, उतना उतनी दूर तक जाएं जितने से हमें नुक्सान ना हो moderation चाहिए, balance चाहिए, discipline चाहिए, इसलिए योग और ध्यान चाहिए करके देखें लोग, मिलेगा लोगों को, जब तक आप caring करेंगे, दूसरे को सर्व करेंगे आप मिट्टी में जाके काम करिए, गार्डन में काम करिए, ये छोटी-छोटी चीज़ों को आप करिए तो आपको लेगे वाओ, आपको इतनी शांती मिलेगी, आधुनिकता बनाएं, आधुनिक होना गलत नहीं है परंतु, मैं अक्सर कहता हूँ, आप जहां भी रहें, अपने मूल से जुड़े रहें, अपने मुल्यों से जुड़े रहें, अपनी जड़ों से जुड़े रहें अगर जीवन में संसकार है तो सब कुछ है नहीं तो वह जीवन बिन पानी की नदी है और बिन पैसे का बैंक जो होता है उसके जैसा है जिन्दगी नहीं तो सब सेट होगा और जीवन अपसेट रहेगा बिलकुल एक दम ठीक बात गुरू जी लेकिन मुझे लगता है कि आप जब बता रहे तो ये चीज़ें बड़ी आसान मालूम पढ़ रहे हैं लेकिन जब इसको अपने उपर लागू करने की बात आती है तो ये बड़ी मुश्किल हो जाती है जैसे अभी आपने कहा था आचा खुशी खुड के अंदर ढूडनी है वहां तक नहीं पहुंच पाते हैं देखिये अनुलोम विलोम करें ये भाुट अच्छी बात है बहुत फाइद्य वाली बात है लेकिन वीचारों कभी अनुलोम विलोम करें ये बहुत ज़रूरी है नहीं तो नीन आप नीन साभी दे है कि आप की सारी खुशियां गाइब हो जाएंगी आप चिरचडए होंगे irritated होंगे frustrated होंगे stressed होंगे ठके हοए होंगे कोई भी काम करेंगे आप तो बागी मन लगा करनी करेंगे आपका attention ही नहीं होगा दिन में और t現在 बढ़ जाएगा क्योंकि आपकी नीद अच्छी नहीं थी, इसलिए कम से कम 20-25 मिनट ध्यान के लिए दें, और शान्त हो जाएं बिलकुल थोड़ी देर के लिए, शान्त होकर बैठें, कुछ ना भी होता और शान्त होना तो आता ही होगा, आँख बंद करके बैठ जाएं, ना भी से सास जारी नेवल से उपर की और धीरे-धीरे और आईब्राव सेंटर अग्या चकर तक और फिर उपर से नीचे तक आएं, धीरे-धीरे इसका अभ्यास बढ़ाएं, आप देखेंगे, आपको बहुत अच्छा लगेगा, जरूर स्वामी ची लेकिन एक चीज मैं अभी भी समझना चा खुश रहने के लिए, देखो, जब आप भीतर से खुश होंगे ना, तभी आप स्वस्त रहोगे, ठीक है के नहीं? जी, और जब स्वस्त रहेंगे, तभी आप खुश रहेंगे, नहीं तो खुशी कैसी आएगी, इसलिए हमारे आँ का पहला सुक निरोगी का या, भीतर की खुशी कोज नहीं होएं, तो खुद से जुड़ें, सेल्फ से जुड़ें, और ध्यान. खुद को तलाशना और स्वयम के साथ रहना, तो वो क्या है? नहीं तो कई बार आता है, हाई हाई मैं चुप रहती तो अच्छा था, क्यों बोल गई भी ना मतलब, ऐसा नहीं होता है, बिल्कुल कई बार होता है, होता है कई बार, तो आदमी को ये सारी कलाएं जो है, कौन देता है, कौन से शॉपिंग सेंटर मुझे बता दो, कि चलो तो एक किलो श regenthy लेया होगी तुम, इसलिए हमको खुद से कंेक्ट होना है, जो खुद से कनेक्टे है, जो पूरी दुनिया को कंणेक्ट कर सकता है, जो ःफ्ये जुड़ा नहीं है, तो दूसरों को क्या जोड़ेगा, इसलिए आज घर-घर में क्लेश है, मिया-बी-वी म एक चोटी कहानी, बड़ी संक्षिप्त में बैलन्स, एक लेडी बहुत परिशान थी, वो डॉक्टर के पास गई, बले दॉक्टर, I am very puzzled, I don't know what happened to me, मैं जहां छूती हूँ, जहां हाथ लगाती हूँ दर्द होता है, डॉक्टर ने कहा, okay, come tomorrow, we will have a check-up, को पूल चकप करेंगे, अदल दिन पांच गे, डॉक्टर ने चैकप गी, रॉक्र भार, I report, को धान सबे र्चान रोन का की, मैं, there is a good news, and there is a bad news, the good news is, that there is nothing wrong in your body, everything is perfect, but the bad news is, your finger is broken, तूट गई हो और जहां भी आप चूएंगे उसको तो तर्द होगा चाहे वह तंदे पे चूएंच आप चूएंगे जिसको भी हिट करेगी दर्द वानी ओगा दर्द खूएंगे उसको मेरी उंगली तूटी हुई है अपनी उंगली को स्पिंट चड़ाएं प्लास्टर ला हो आज मन को विश्राम देने के जरूद है इसलिए हॉलिडे पर जाते हैं हॉलिडे गी मनाएं लिख interventions слова तो अब होलो होलो atm तो सब भर जाएगा और सुक्रवाद स्वामी जी आज खास करके होग दब के दिन हमारी खुशियों का रिमोट हमें बताने के लिए कि वो हमारे पास ही है और अंदर ही हमें वो खुशियां मिलेंगी और योग जैसा आपने बताया कि सिर्फ कुछ लेकिन जैसा गुरुजी ने बताया कि अनुलोम विलोम सर्फ सांस का नहीं दिमाग का भी करें जो नकारात्मक्ता है उसे बाहर निकालें और जो सकारात्मक्ता है उसे अंदर लें आगे भी जारी है जी हिंदुस्तान योग इविमर्श यह थो सब्सक्ता है झाल झाल